नमस्कार, आप सभी दर्शकों का स्वागत है live India har pal में। मैं श्वेता और बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बिहार से। बिहार में आज जहां पहले चरण के नामांकन का आखिरी दिन है, वहीं दूसरे चरण का नामांकन भी आज से शुरू हो जाएगा। पहले चरण के आखिरी दिन में औरंगाबाद, गया, नवादा, जमुई पर नामांकन होगा। ऐसे में औरंगाबाद सीट पर कांग्रेस और आरजेडी में सिर्फ फुटबॉल जारी है। कांग्रेस लगातार आरजेडी से अभय कुशवाहा को हटाने और अपने उम्मीदवार को आ, सीट देने की मांग कर रही है। अब नामांकन में कुछ ही समय बचा रह गया है। ऐसे में दोनों पार्टी को हलचल में कुछ घंटे के भीतर मसले को सुलझाना होगा।
सर मान रहे हैं कि तैयारी होनी चाहिए कि महागठबंधन को जीत ना मिले, आप लोग फिर से उनचालीस से चालीस जाए।
नहीं, हम लोग 40 की 40 सीटें जीतने की हम लोग की मजबूत तैयारी है। आज तीन जगह पे नॉमिनेशन है, उसके लिए भी हम सब एक साथ जा रहे हैं। गया हो, जमुई में हमारे यहाँ भी है और उसके बाद नवादा भी हम लोग जाएंगे। इस बात में कहीं कोई संदेह नहीं है कि 40 की 40 सीटें एनडीए गठबंधन जीतेगा।
महागठबंधन को क्या?
बढ़ते हैं अगली खबर की ओर, बात करते हैं कल्पना सोरेन की। तो बता दें कि पहली बार होली पर पति के साथ नहीं होने का दर्द कल्पना सोरेन ने सोशल मीडिया में साझा किया। उन्होंने एक्स पर इस एक तस्वीर भी पोस्ट की जिसमें hemant soren ने जिसमें hemant soren अपने पिता शिबू सोरेन को गुलाल लगा रहे हैं और साथ में कल्पना खड़ी है। कल्पना ने लिखा है कि रंगों के त्यौहार होली और बाहा पोराव की आप सभी देशवासियों को हार्दिक बधाई और जोहार। शादी के बाद आज पहली बार मैं हेमंत जी के बिना होली का पर्व अपने ससुराल नेहमार स्थित घर पर हूँ। तानाशाही शक्तियों ने झूठे केस में मुकदमों में फंसे हेमंत जी को भले ही राज्यवासियों मुझसे परिवार और बच्चों से दूर कर रखा है, पर तानाशाही शक्तियों शक्तियां ये तमाम से ज़्यादा दिन नहीं कर पाएंगी। भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं। मैं होली उसी दिन मनाऊंगी जब हेमंत जी वापस हमारे बीच आएंगे। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर, बात करते हैं रांची की। रांची में भाजपा ने एनडीए गठबंधन के तहत अपनी सभी तेरह सीटों पर उम्मीदवारों के नाम की घोषणा कर दी है। झारखंड में चौदह लोकसभा सीटों में से आठ सामान्य है, एक सीट अनुसूचित जाति व पांच सीट अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है। भाजपा ने 2019 और 24 के चुनाव को मिलाकर आठ में से पांच सीट पर अपने प्रत्याशी बदले हैं, जबकि पिछले चुनाव में 2024 में जाती हुई सीट गठबंधन के तहत भाजपा ने आजसू पार्टी को दी थी।
वहीं लोकसभा चुनाव में खूंटी झारखंड की हॉट सीट रही है। खूंटी ने देश स्तर के दिग्गज नेता दिए हैं। मरांग गोमके, जयपाल सिंह मुंडा से लेकर एनई हीरो कहिया मुंडा और फिर अर्जुन मुंडा ने इस सीट से जीतकर केंद्र की राजनीति में अपने जगह बनाया। झारखंड के सवालों पर और मुद्दों पर राज्यपाल सिंह मुंडा के जमाने में खूंटी की धरती से आवाज़ बुलंद होती जा रही है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर, बात करते हैं तृणमूल की। तो बता दें, तृणमूल कांग्रेस की लीडर महुआ मोइत्रो आज ईडी के सामने पेश नहीं होगी। जांच एजेंसी ने उनको विदेश मुद्रा मामले में समन भेजा था। वह ईडी के सामने हाजिर न होने होकर अपने निर्वाचन क्षेत्र कृष्णनगर में चुनाव प्रचार करने जा रही है। पूर्व सांसद ने केंद्रीय जांच एजेंसी को अपने फैसले के बारे में बता दिया है और लोकसभा चुनाव पूरा होने तक उन्होंने न बुलाने को कहा है। बता दें कि महुआ को केंद्र एजेंसी ने पहले भी दो बार पूछताछ के लिए बुलाया था। हालांकि उन्होंने ऑफिशियली काम का हवाला देते हुए उन दोनों समनों का इग्नोर कर दिया। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर, बात करते हैं गिरिडीह की। तो गिरिडीह के बगोदरा बाजार में स्थित फुटपाथ दुकानों में अचानक आग लग गई। इस आग लगी में लाखों रुपए का नुकसान हो गया है। घटना के बाबत बताया जा रहा है कि बगोदरा बाजार के पुराने जीटी रोड पर तरह-तरह के कई फुटपाथ दुकान मौजूद है। आग लगने से करीब 10 दुकान इसी चपेट में आ गए। आग की लपटें इतनी तेज थी कि दुकानों में रखे सामान ब्लास्ट होने लगे। घटना की जानकारी मिलने के बाद फायर ब्रिगेड मौके पर पहुंचे। भयानक आग लगी को देखते हुए ग्रामीणों ने भी अपने स्तर पर आग पर काबू पाने में सहयोग किया। हजारीबाग के जेपी केंद्रीय में आज डीसी नैन्सी सहायक एसपी अरविंद कुमार सिंह के नेतृत्व में छापेमारी की गई। इस छापेमारी में 100 से अधिक पुलिस कर्मियों ने करीब डेढ़ घंटे तक सभी वार्डों का सर्च किया। इस दौरान कैदी वार्ड के अंदर और बाहर खैनी का पाउच, ब्लड और मोबाइल चार्जर समेत अन्य सामान बरामद किया। हालांकि जेल में कैदियों के वार्ड एवं और अन्य स्थानों से कई घातक सामान बरामद किया बरामद करने का सूचना मिला है। छापेमारी में सदर एसडीपीओ मुख्यालय डीएफ डीएसपी, सदर थाना प्रभारी समेत कई पुलिसकर्मी शामिल थे। तो फिलहाल इस बुलेटिन में मेरे साथ इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।